मुरली की तान बज रही हो। मुरली की तान बज रही हो।
मुरली की तान उठ जाग रे इंसान मिल जाएँगे भगवान तेरे द्वार पे पुकारता हो। मुरली की तान बज रही हो। मुरली की तान बज रही हो।
ओम शांति। आज 9 जनवरी 2022 के अव्यक्त महावाक्य हैं, जिनकी ओरिजिनल डेट है 21 दिसंबर उन्नीस सौ नवासी। आज बाप दादा त्रिदेव रच्यता अपनी साकारी और आकारी रचना को देख रहे हैं। बाबा को दोनों ही बच्चे अति प्रिय हैं। रचता रचना को देखकर कहते हैं, वाह बच्चे वाह। और रचना कहती है, वाह रचयिता वाह। बाबा बच्चों को देखकर बहुत खुश होते हैं। तीनों ही रूप से बाप, टीचर, सतगुरु, तीनों ही रूपों से बाबा ने हर बच्चे को पढ़ाई, वर्षा और वरदान तीनों में भरपूर किया है। जिससे प्यार होता है उसको संपन्न बनाया जाता है, जो उसको प्रिय होता है वही किया जाता है। तो बाबा ने हर बच्चे को तीनों रूप से प्राप्ति स्वरूप बनाया है। फिर भी बच्चों को मेहनत क्यों लगती है, जबकि ये मौज का समय है, फिर भी मेहनत का अनुभव क्यों होता है? मेहनत अनुभव होने का कारण क्या है? मुख्य दो बातें हैं। चलते चलते या तो माया से, विघ्नों से फेल हो जाते हैं, या संबंध संपर्क में ज्ञानी आत्माओं के साथ, अज्ञानी आत्माओं के साथ कोई भी बात को फील कर लेते हैं। ना तो फील करना है, ना ही फेल होना है। लेकिन बच्चों को मेहनत इसलिए करनी पड़ती है कि चलते चलते वो या तो फील कर लेते हैं या फेल हो जाते हैं। अगर आप शुद्ध फीलिंग में रहो तो ये अशुद्ध फीलिंग समाप्त हो जाएगी। जैसे कोई बात फील हो जाती है तो उसको फ्लू कहा जाता है। जिसे फ्लू हो जाता है तो व्यक्ति हिलता है, शेकिंग होता है। बाबा ने कहा यहाँ पर भी शरीर नहीं आत्मा हिलती है।
मन हिलता है, जिसे फ्लू हो जाता है उसका मुख कड़वा हो जाता है। यहाँ पर जब किसी को फीलिंग की बीमारी हो जाती है तो उसके बोल कड़वे हो जाते हैं। वहाँ खाना पीना अच्छा नहीं लगता। यहाँ पर जब कोई फील कर जाते हैं तो उनको भी कोई ज्ञान की बात सुनाए तो उन्हें अच्छा नहीं लगता और परिणाम क्या होता है, कमजोरी आ जाती है। वहाँ पर कभी गर्मी कभी सर्दी चढ़ती है तो यहाँ पर भी जोश आ जाता है, मुझे ऐसा क्यों कहा, ऐसा नहीं कहना चाहिए था। ऐसी फीलिंग वाली आत्माएं कमज़ोर हो जाती हैं। इसलिए बाप दादा बच्चों को एक शुद्ध स्वमान देते हैं, सदा इस नशे में रहो, मैं कोटों में कोई, कोई में भी कोई शुद्ध ब्राह्मण आत्मा, महान आत्मा, श्रेष्ठ पाठधारी आत्मा हूँ। जितना इस शुद्ध फीलिंग में रहेंगे तो अशुद्ध फीलिंग समाप्त हो जाएगी, मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, मौज का अनुभव करेंगे। तिरसठ जन्म तो मेहनत करते रहे, अब मौज का अनुभव करो। यही समय है जब आपको झटपट प्राप्ति होती है। ये संगम का अमूल्य समय है जिसमें बाप दादा हर बच्चों को प्राप्ति स्वरूप देखना चाहते हैं। मुलाकात में बाबा ने समझाया कि बाबा अपने होली हंस बच्चों को देख रहे हैं जो व्यर्थ और समर्थ दोनों को समझ सकते हैं। जैसे हंस क्या करता है, कंकर को पत्थर को अलग कर देता है, मोती को अलग कर देता है। आप बच्चे भी समर्थ आत्माएं हो तो व्यर्थ की तरफ कभी आकर्षित नहीं होना। व्यर्थ तो देखा सुना क्या मिला। बाप दादा बात कर रहे हैं कि व्यर्थ देखते सुनते क्या बन गए। तन देखो कैसा हो गया, मन देखो कैसा हो गया। सतयुग के जो देवी देवताएं होते हैं उनका तन कितना सुंदर, मन कितना खुशहाल, धन भी अथा। यहाँ देखो तो सब गवा दिया। अभी आपका एक एक सेकंड बड़ा अमूल्य है। संगम का एक सेकंड भी नहीं गवाना। एक सेकंड गवाना अर्थात एक वर्ष गवाना। इस समय आपको पवित्रता की शक्ति प्राप्त है। आप समर्थ आत्माएं, पवित्र आत्माएं हो। जो पवित्र आत्माएं हैं वो अपवित्रता को नष्ट कर देती हैं। संपूर्ण विश्व के किचड़े को समाप्त करने की ताकत इस पवित्रता में है। ये पवित्रता की शक्ति महान शक्ति है। इसमें जो सोचेंगे वो ही करेंगे, अर्थात विहंग मार्ग की सेवा हो गई।
ऐसे ज्वालामुखी स्वरूप बनकर अपने आसुरी संस्कार स्वभाव को, जो भी कमी कमजोरी है उसको समाप्त करो। बहुत सुंदर बात बाबा पक्की करा रहे हैं कि अब समय के हिसाब से इस ज्वालामुखी योग की आवश्यकता है, जिससे अपने भी पुराने संस्कार समाप्त हो जाएं, आसुरी संस्कार स्वभाव सब भस्म हो जाएं। दिखाते हैं ना कि आसुरी शक्तियों को भस्म किया, असुरों को भस्म नहीं, आसुरी शक्तियों को भस्म किया। तो वो पवित्रता में ताकत है, इसलिए आप ऐसे होली हंस बनो जो जरा भी व्यर्थ का नाम निशान ना हो। वरदान में बाबा ने समझाया, चलन और चेहरे द्वारा पुरुषोत्तम स्थिति का साक्षात्कार कराने वाले बाप समान भव। ब्रह्मा बाबा को हम सबने देखा, ब्रह्मा बाबा साधारण होते भी सदा पुरुषोत्तम स्थिति में रहे। कार्य भले साधारण क्यों ना हो, पर स्थिति बहुत ऊंच हो, महान हो। आपकी श्रेष्ठ चलन ही चरित्र है। स्लोगन में बाबा ने समझाया, जो एक स्थिति के आसन पर स्थित रहते हैं वो ही सच्चा तपस्वी है। आज दृढ़ संकल्प करेंगे कि ना तो फील करेंगे ना फेल होंगे, सदा इस शुद्ध फीलिंग में रहेंगे। मैं कोटों में कोई, कोई में भी कोई, देवात्मा हूँ, महान आत्मा हूँ, शुद्ध आत्मा हूँ। अब सुनते हैं मुरली विस्तार से। आज की अव्यक्त मुरली का सार है त्रिदेव रचयिता द्वारा वरदानों की प्राप्ति। आज त्रिदेव रचयिता अपने साकारी और आकारी रचना को देख रहे हैं। त्रिदेव रचयिता अपनी साकारी और आकारी रचना को देख रहे हैं। दोनों रचना अति प्रिय हैं, इसलिए रचता रचना को देख हर्षित होते हैं। रचना सदा ये खुशी के गीत गाती है, वह रचता, और रचता सदा ये गीत गाते, वह मेरी रचना। रचना प्रिय है, जो प्रिय होता है उसको सदा सब कुछ देकर संपन्न बनाते हैं। तो बाप ने हर एक श्रेष्ठ रचना को विशेष तीन संबंध से कितना संपन्न बनाया है। बाप के संबंध से दाता बन ज्ञान खजाने से संपन्न बनाया है। बाप के संबंध से दाता बन सदा ज्ञान खजाने से संपन्न बनाया। शिक्षक रूप से भाग्य विधाता बन अनेक जन्मों के लिए भाग्यवान बनाया। सतगुरु रूप में वरदाता बन वरदानों से झोली भर देते हैं।
ये है अविनाशी स्नेह व प्यार। ये है बाबा का अविनाशी स्नेह और प्यार। प्यार की विशेषता यही है, जिससे प्यार होता है उसकी कमी अच्छी नहीं लगेगी। कमी को कमाल के रूप में परिवर्तन करेंगे। बाप को बच्चों की कमी सदा कमाल के रूप में परिवर्तन करने का सदा शुभ संकल्प रहता है। प्यार में बाप को बच्चों की मेहनत देखी नहीं जाती। कोई मेहनत आवश्यक हो तो करो, लेकिन ब्राह्मण जीवन में मेहनत करने की आवश्यकता ही नहीं, क्योंकि दाता, विधाता और वरदाता तीनों संबंध से इतने संपन्न बन जाते हो जो बिना मेहनत रूहानी मौज में रह सकते हो। वर्षा भी है, पढ़ाई भी है और वरदान भी है। जिसको तीनों रूपों से प्राप्ति हो, ऐसे सर्व प्राप्ति वाली आत्मा को मेहनत करने की क्या आवश्यकता है। कभी वर्षे के रूप में व बाप को दाता के रूप में याद करो तो रूहानी अधिकारीपन का नशा रहेगा। शिक्षक के रूप में याद करो तो गॉडली स्टूडेंट अर्थात भगवान के स्टूडेंट हैं, इस भाग्य का नशा रहेगा। सतगुरु हर कदम में वरदानों से चला रहा है। हर कर्म में श्रेष्ठ मत वरदाता का वरदान है। जो हर कदम श्रेष्ठ मत से चलते हैं उसको हर कदम में कर्म की सफलता का वरदान सहज, स्वतः और अवश्य प्राप्त होता है। सतगुरु की मत श्रेष्ठ गति को प्राप्त कराती है, गति सदगति को प्राप्त कराती है। श्रेष्ठ मत और श्रेष्ठ गति अपने स्वीट होम अर्थात गति और स्वीट राज्य अर्थात सदगति, इसको तो प्राप्त करते ही हो, लेकिन ब्राह्मण आत्माओं को और विशेष गति प्राप्त होती है। वो है इस समय भी श्रेष्ठ मत के श्रेष्ठ कर्म का प्रत्यक्ष फल अर्थात सफलता। ये श्रेष्ठ गति सिर्फ संगम युग पर ही आप ब्राह्मणों को प्राप्त है। इसलिए कहते हैं जैसी मत वैसी गत। वो लोग तो समझते हैं मरने के बाद गति मिलेगी, इसलिए अंत मते सो गति कहते हैं। लेकिन आप ब्राह्मण आत्माओं के लिए इस अंतिम मरजीवा जन्म में हर कर्म की सफलता का फल अर्थात गति प्राप्त होने का वरदान मिला हुआ है। वर्तमान और भविष्य सदा गति सदगति है ही है। भविष्य के इंतजार में नहीं रहते हो। संगम युग की प्राप्ति का यही महत्व है। अभी अभी कर्म करो, अभी अभी प्राप्ति का अधिकार लो। इसको कहते हैं एक हाथ से दो दूसरे हाथ से लो। कभी मिल जाएगा, वह भविष्य में मिल जाएगा, ये दिलासे का सौदा नहीं है। कभी तो मिल ही जाएगा, अब नहीं तो भविष्य में मिल जाएगा, ऐसे कोई दिलासे का सौदा नहीं है। तुरंत दान महापुण्य ऐसी प्राप्ति है, इसको कहते हैं झटपट का सौदा। भक्ति में इंतजार करते रहो, मिल जाएगा मिल जाएगा। भक्ति में है कभी, बाबा कहते अभी लो। ये कभी और अभी को भी समझना है। बाबा कहते अभी अभी लो। भक्ति में सोचते कभी तो मिल जाएगा। आदि स्थापना में भी आपकी प्रसिद्धता थी कि यहाँ साक्षात्कार झटपट होता है और होता भी था, तो आदि से झटपट का सौदा हुआ। इसको कहते रचता का रचना से सच्चा प्यार। सारे कल्प में ऐसा प्यारा कोई हो नहीं सकता। कितने भी नामी ग्रामी प्यारे हों, ये है अविनाशी प्यार और अविनाशी प्राप्ति। अविनाशी प्यार, अविनाशी प्राप्ति, तो ऐसा प्यारा कोई हो ही नहीं सकता। इसलिए बाप को बच्चों की मेहनत पे रहम आता है। वरदानी सदा वर्षे के अधिकारी कभी मेहनत नहीं कर सकते। भाग्य विधाता शिक्षक के भाग्यवान बच्चे सदा पास विद ऑनर होते हैं, ना फेल होते हैं, ना कोई व्यर्थ बात फील करते हैं। मेहनत करने के कारण दो ही हैं, या तो माया के विघ्नों से फेल हो जाते हो या संबंध संपर्क में, चाहे ब्राह्मणों के चाहे अज्ञानियों के, दोनों संबंध में कर्म में आते छोटी सी बात में व्यर्थ फील कर लेते हो, जिसको आप लोग फ्लू की बीमारी कहते हो। फ्लू क्या करता है? एक तो शेकिंग होती है, हलचल होती है, उसमें शरीर हिलता है और ये आत्मा की स्थिति हिलती है, मन हिलता है और मुख कड़वा हो जाता है। जब कोई बात फील हो जाती है ना, तो बाबा ने कहा ये भी कैसी फ्लू की बीमारी जैसा ही है कि उसमें आत्मा की स्थिति हिल जाती है और मुख कड़वा हो जाता है, मतलब बोल बिगड़ जाते हैं। यहाँ भी मुख से कड़वे बोल बोलने लग पड़ते। और क्या होता है, कभी सर्दी कभी गर्मी चढ़ जाती है। यहाँ भी जब फीलिंग आती है तो अंदर जोश आता है, गर्मी चढ़ती है, इसने ये क्यों कहा, ये क्यों किया, ये जोश है। अनुभवी तो हो ना। और क्या होता है, खाना पीना कुछ अच्छा नहीं लगता। यहाँ भी कोई अच्छी ज्ञान की बात सुनाएंगे तो भी उनको अच्छी नहीं लगेगी। आखिर रिजल्ट क्या होती है, कमजोरी आ जाती है। अच्छी बात सुनने की भी ताकत नहीं बची तो क्या होता है, कमजोरी आ जाती। यहाँ भी कुछ समय तक कमजोरी चलती है। इसलिए ना फेल हो ना फील करो।
ना फेल होना है, ना फील करना है। बाप दादा श्रेष्ठ मत देते हैं, शुद्ध फीलिंग रहे। मैं सर्वश्रेष्ठ अर्थात कोटों में कोई आत्मा हूँ। मैं देव आत्मा, महान आत्मा, ब्राह्मण आत्मा, विशेष पाठधारी आत्मा हूँ। क्या फील करना, अच्छे से नोट करेंगे। मैं सर्वश्रेष्ठ कोटों में कोई आत्मा हूँ, देव आत्मा हूँ, महान आत्मा हूँ, ब्राह्मण आत्मा हूँ, विशेष पाठधारी आत्मा हूँ। इस फीलिंग में रहने वाले को व्यर्थ फीलिंग का फ्लू कभी नहीं होगा। जो इसमें टिक जाएंगे इस स्वमान में, उन्हें कभी कोई बात फील नहीं होगी। इस शुद्ध फीलिंग में रहो। जहाँ शुद्ध फीलिंग होगी वहाँ अशुद्ध फीलिंग नहीं हो सकती। तो फ्लू की बीमारी से अर्थात मेहनत से बच जाएंगे। सदा स्वयं को ऐसा अनुभव करेंगे कि हम वरदानों से पल रहे हैं, वरदानों से आगे उड़ रहे हैं, वरदानों से सेवा में सफलता पा रहे हैं, वरदानों से पल रहे हैं, उड़ रहे हैं, वरदानों से सेवा में सफलता पा रहे हैं। मेहनत अच्छी लगती है या मेहनत की आदत पक्की हो गई है? मेहनत अच्छी लगती या मौज में रहना अच्छा लगता है? बाबा पूछ रहे हैं क्या अच्छा लगता है, मेहनत अच्छी लगती है या मौज में रहना अच्छा लगता है? कोई कोई को मेहनत के काम बगैर और कोई काम अच्छा नहीं लगता। उनको कुर्सी पर आराम से बिठाएंगे तो भी कहेंगे हमको मेहनत का काम दो। ये तो आत्मा की मेहनत है और आत्मा तिरसठ जन्म मेहनत कर थक गई है। तिरसठ जन्म ढूंढते रहे ना, किसको ढूंढने में मेहनत लगती है ना, तो थके हुए पहले ही हो, तिरसठ जन्म मेहनत कर चुके हो। अब एक जन्म तो मौज में रहो, इक्कीस जन्म तो भविष्य की बात है, लेकिन ये एक जन्म विशेष है। मेहनत और मौज दोनों का अनुभव कर सकते हो। भविष्य में तो वहां सब बातें भूल जाएंगी, मजा तो अभी है। दूसरे मेहनत कर रहे हैं, आप मौज में हो। अच्छा, टीचर्स ने भक्ति की है, कितने जन्म भक्ति की है? इस जन्म में तो नहीं किया ना, आपकी भक्ति पहले जन्म में पूरी हो गई। कब से फिर भक्ति शुरू की, किसके साथ शुरू की? ब्रह्मा बाप के साथ साथ आपने भी भक्ति की है। कौन से मंदिर में की है? तो भक्ति की भी आदि आत्माएं हो, ज्ञान मार्ग की भी आदि आत्माएं हो। आदि की भक्ति में अव्यभिचारी भक्ति होने के कारण भक्ति का आनंद सुख उस समय के प्रमाण कम नहीं हुआ। वह सुख और आनंद भी अपने स्थान पे श्रेष्ठ रहा। भक्तमाला में आप हो, जब भक्ति आपने शुरू की तो भक्तमाला में नहीं हो, डबल फॉरेनर्स भक्तमाला में हो। भक्त बने या भक्तमाला में थे? अभी सब सोच रहे हैं कि हम थे या नहीं थे। विजयमाला में भी थे, भक्तमाला में भी थे। पुजारी तो बने लेकिन भक्तमाला में थे। भक्तमाला अलग है, आप तो ज्ञानी सो भक्त बने, वो है ही भक्त। तो भक्तमाला ज्ञानियों की माला में अंतर है। ज्ञानियों की माला है विजय माला, और जो सिर्फ भगत हैं, ऐसे नोंधा भक्ति जो भक्ति के बिना और कोई बात सुनना ही नहीं चाहते, भक्ति को ही श्रेष्ठ समझते हैं, तो भक्तमाला अलग है, ज्ञानमाला अलग है। भक्ति जरूर की, लेकिन भक्तमाला में नहीं कहेंगे, क्योंकि भक्ति का पार्ट बजाने के बाद आप सबको ज्ञान में आना है। वह नोंदा भक्त है, आप नोंदा ज्ञानी हो। आत्मा में संस्कारों का अंतर है। भक्त माना सदा मंगता के संस्कारी होंगे, जो भक्त होंगे सदा मंगता के संस्कार होंगे। मैं नीच हूँ, बाप ऊंचा है, ये संस्कार होंगे। वह रॉयल भिखारी हैं, आप आत्माओं में अधिकारीपन के संस्कार हैं, इसलिए परिचय मिलते ही अधिकारी बन गए। समझा? आप आत्माओं में अधिकारीपन के संस्कार हैं, इसलिए परिचय मिलते ही अधिकारी बन गए। समझा? भक्तों को भी कोई जगह दो ना, दोनों में आप आएंगे क्या? उनका भी आधा कल्प है, आपका भी आधा कल्प है। उनको भी गायन कला में आना ही है। फिर भी दुनिया वालों से तो अच्छे हैं, और तरफ बुद्धि नहीं है, बाप की तरफ ही है। शुद्ध तो रहते हैं, पवित्रता का फल मिलता है गायन योग्य होने का। आपकी पूजा होगी, उनकी पूजा नहीं होती, सिर्फ स्टैचू बना के रखते हैं गायन के लिए। मीरा का कभी मंदिर नहीं होगा, देवताओं मिसल मीरा की पूजा नहीं होती, सिर्फ गायन है। अभी लास्ट जन्म में चाहे किसी को भी पूज लेवें, धरती को भी पूज लेवें, वृक्ष को भी पूजें, लेकिन नियम प्रमाण उनका सिर्फ गायन होता है, पूजन नहीं। आप पूज्य बनते हो तो आप पूजनीय आत्माएं हो। ये नशा सदा स्मृति में रखो। आप पूजनीय आत्मा हो, ये नशा स्मृति में रखो। पूज्य आत्मा कभी कोई अपवित्र संकल्प को टच भी नहीं कर सकती। ऐसे पूज्य बने हो। अच्छा, चारों ओर के वर्षे के अधिकारी आत्माओं को सदा पढ़ाई में पास विद ऑनर होने वाले वरदानों द्वारा वरदानी बन औरों को भी वरदानी बनाने वाले ऐसे बाप, शिक्षक, सतगुरु के प्यारे सदा रूहानी मौज में रहने वाली श्रेष्ठ आत्माओं को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते। रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते, गुड मॉर्निंग, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। मुलाकात है बाबा की।
पंजाब राजस्थान ग्रुप से सदा अपने को होली हंस अनुभव करते हो। पूछ लेंगे अपने आप से, हम सब भी अपने को होली हंस अनुभव करते हैं। होली हंस अर्थात समर्थ और व्यर्थ को परखने वाले। वह जो हंस होते हैं वो कंकड़ और रतन को अलग करते हैं, मोती और पत्थर को अलग करते हैं। लेकिन आप होली हंस किसको परखने वाले हो? समर्थ क्या है, व्यर्थ क्या है, शुद्ध क्या है, अशुद्ध क्या है? जैसे हंस कभी कंकड़ को चुग नहीं सकता, अलग करके रख देगा, छोड़ देगा, ग्रहण नहीं करेगा। ऐसे आप होली हंस व्यर्थ को छोड़ देते हो, समर्थ संकल्प को धारण करते हो। अगर व्यर्थ आ भी जाए तो धारणा नहीं करेंगे। व्यर्थ को अगर धारण किया तो होली हंस नहीं कहेंगे, वह तो बगुला धारण करता है। व्यर्थ तो बहुत सुना बोला, लेकिन उसका परिणाम क्या हुआ? व्यर्थ बहुत देखा सुना बोला, लेकिन उसका परिणाम क्या हुआ? गवाया, सब कुछ गवा दिया, तन भी गवा दिया। देवताओं के तन देखो और अभी के तन देखो क्या है, कितना अंतर है। जवान से भी बूढ़े अच्छे हैं, तो तन भी गवाया, मन का सुख शांति भी गवाया, धन भी गवाया। आपके पास कितना धन था, अथा धन कहाँ गया, व्यर्थ में गवा दिया। अभी जमा कर रहे हो या गवा रहे हो? होली हंस गंवाने वाले नहीं, जमा करने वाले। होली हंस कैसे होते हैं? जमा करने वाले, गंवाने वाले नहीं। अभी 21 जन्म तन भी अच्छा मिलेगा, मन भी सदा खुश रहने वाला होगा। धन तो ऐसा होगा जैसे अभी मिट्टी है, अभी मिट्टी का भी मूल्य हो गया, लेकिन वहाँ रत्नों से भी खेलेंगे, रत्नों से मकान की सजावट होगी। तो कितना जमा कर रहे हो? जिसके पास जमा होता है उसको खुशी होती है, अगर जमा नहीं होता तो दिल छोटी होती है, जमा होता है तो दिल बड़ी होती है। अभी कितनी बड़ी दिल हो गई, तो हर कदम में जमा का खाता बढ़ता जाता है या कभी-कभी जमा करते हो? अपना चार्ट अच्छी तरह से देखा है? ऐसे समय पर भी कभी-कभी व्यर्थ तो नहीं चला जाता। अभी तो समय की वैल्यू का पता पड़ गया। संगम का एक सेकंड कितना बड़ा है, विजुअलाइज करेंगे। संगम युग का एक एक सेकंड कितना बड़ा है। कहने में तो आएगा एक दो सेकंड ही तो गया, लेकिन एक सेकंड कितना बड़ा है ये याद रहे तो एक सेकंड भी गवाएंगे नहीं। सेकंड गवाना माना वर्ष गवाना। संगम के एक सेकंड का इतना महत्व है। संगम का एक सेकंड गवाना अर्थात एक वर्ष गवाना, इसका इतना बड़ा महत्व है। तो जमा करने वाले हैं, गवाने वाले नहीं, क्योंकि या तो होगा गवाना या होगा कमाना। सारे कल्प में कमाई करने का समय अभी है। तो होली हंस अर्थात स्वप्न में, संकल्प में भी कभी व्यर्थ नहीं गवाएंगे।
जो होली हंस हैं, संकल्प में भी कभी व्यर्थ नहीं गवाएंगे। होली अर्थात सदा पवित्रता की शक्ति से अपवित्रता को सेकंड में भगाने वाले, न केवल अपने लिए बल्कि औरों के लिए भी, क्योंकि सारे विश्व को परिवर्तन करना है ना। पवित्रता की शक्ति कितनी महान है ये तो जानते हो ना। पवित्रता ऐसी अग्नि है जो सेकंड में विश्व के किचड़े को भस्म कर सकती है। संपूर्ण पवित्रता ऐसी श्रेष्ठ शक्ति है। अंत में जब संपूर्ण हो जाएंगे तो आपके श्रेष्ठ संकल्प में लगन की अग्नि से सब किचड़ा भस्म हो जाएगा। योग ज्वाला है। अंत में ऐसे धीरे धीरे सेवा नहीं होगी। सोचा और हुआ, इसको कहते विहंग मार्ग की सेवा। अभी अपने में भर रहे हो, फिर कार्य में लगाएंगे। जैसे देवियों के यादगार में दिखाते हैं, ज्वाला से असुरों को भस्म कर दिया, असुर नहीं आसुरी शक्तियों को खत्म कर दिया। ये किस समय का यादगार है? अभी का है ना। तो ऐसे ज्वालामुखी बनो। आप नहीं बनेंगे तो कौन बनेगा? तो अभी ज्वालामुखी बन, आसुरी संस्कार, आसुरी स्वभाव सब कुछ भस्म करो। ज्वालामुखी बनकर अपने आसुरी संस्कार, आसुरी स्वभाव सब कुछ भस्म करो। अपने तो कर लिए हैं ना, या अपने भी कर रहे हो? अच्छा, पंजाब वाले निर्भय बन गए, डरने वाले तो नहीं हो ना? ज्वालामुखी हो, डरना क्यों? मरे तो पड़े ही हो, फिर डरना किससे? और राजस्थान को तो राज्य अधिकार कभी भूलना नहीं चाहिए। राज्य भूल करके राजस्थान की रेती तो याद नहीं आ जाती, वहाँ रेत बहुत होती है ना। तो सदा अपने नए राज्य की स्मृति रहे। सभी निर्भय ज्वालामुखी बन प्रकृति और आत्माओं के अंदर जो तमोगुण है उसे भस्म करने वाले बनो। बहुत बड़ा काम है, स्पीड से करेंगे तब पूरा होगा। अभी तो व्यक्तियों को ही संदेश नहीं पहुंचा, प्रकृति की तो बात पीछे है। तो स्पीड तेज करो, गली गली में सेंटर हो, क्योंकि सरकमस्टांस प्रमाण एक गली से दूसरी गली में जा नहीं सकेंगे, एक दो को देख भी नहीं सकेंगे, तो घर घर में गली गली में हो जाएगा ना। अच्छा, आज का वरदान चलन और चेहरे द्वारा पुरुषोत्तम स्थिति का साक्षात्कार कराने वाले ब्रह्मा बाप समान भव। चेहरे और चलन द्वारा पुरुषोत्तम स्थिति का साक्षात्कार कराने वाले ब्रह्मा बाप समान भव। जैसे ब्रह्मा बाप साधारण तन में होते, सदा पुरुषोत्तम अनुभव होते थे। साधारण में पुरुषोत्तम की झलक देखी, ऐसे फॉलो फादर। कर्म भले साधारण हो पर स्थिति महान हो, चेहरे पर श्रेष्ठ जीवन का प्रभाव हो। जैसे लौकिक रीति कई बच्चों की चलन और चेहरा बाप समान होता है। यहाँ चेहरे की बात नहीं, चलन ही चित्र है। हर चलन से बाप का अनुभव हो। ब्रह्मा बाप समान पुरुषोत्तम स्थिति हो, तब कहेंगे बाप समान। ब्रह्मा बाप समान पुरुषोत्तम स्थिति हो, तब कहेंगे बाप समान। स्लोगन है, जो एक स्थिति के श्रेष्ठ आसन पर स्थित रहता है वो सच्चा तपस्वी है। जो एक स्थिति के श्रेष्ठ आसन पर सदा स्थित रहता है वही सच्चा तपस्वी है। लवलीन स्थिति का अनुभव करो। ये परमात्म प्यार आनंद में झूला है। इस सुखदाई झूले में सदा झूलते रहो। परमात्म प्यार में लवलीन रहो तो कभी कोई परिस्थिति व माया की हलचल नहीं आ सकती। परमात्म प्यार में लवलीन रहो तो कभी कोई परिस्थिति व माया की हलचल आ नहीं सकती। आज चलते फिरते ये स्मृति रहे, मैं होली हंस हूं, ना व्यर्थ देखना है, ना सुनना है, ना बोलना है। ब्रह्मा बाप समान पुरुषोत्तम स्थिति में स्थित हो जाए। कर्म भले कोई भी हो, पर स्थिति पुरुषोत्तम हो। ऊंचे से ऊंची स्थिति, श्रेष्ठ स्थिति में स्थित हो जाए। मुझे ब्रह्मा बाप समान सदा श्रेष्ठ स्थिति में रहना है। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। ओम शांति शांति शांति।
अदृश्य है खोल चक्षु तो देखो, अस्तित्व उनका महसूस होगा। अदृश्य है खोल चक्षु तो देखो, अस्तित्व उनका महसूस होगा। मिल लो उनको ब्रह्मा तन में, महका लो मन की बेला।
थाम इस वेग को जगा लो विवेक, सारे जग का कर्णधार हो। मुरली की तान बज रही हो। मुरली की तान बज रही हो।